Hello, good morning, hello dear students. तो आज हम लोग क्लास सिक्स का एक्सरसाइज 13.1 का क्वेश्चन नंबर 8 बनाने जा रहे हैं। एक्चुअली इसके पहले भी हमने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 7 तक के सारे वीडियो को बनाया हूँ, मैं बना चुका हूँ। और आज मैं एट्थ नंबर वीडियो बना रहा हूँ और नाइन्थ नंबर वीडियो। तो इस वीडियो को आप देखिए, सीखिए और अपने दोस्तों को भी सिखाइए। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, मतलब पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। एट नंबर क्वेश्चन क्या है, जरा एक बार हम लोग पढ़ते हैं। क्वेश्चन है कि 80 मीटर भुजा वाले वर्गाकार बगीचे के चारों ओर बार लगाने का व्यय 25 रुपये प्रति मीटर की दर से ज्ञात कीजिए। 80 मीटर भुजा वाले वर्गाकार बगीचे, कहने का मतलब ये है जो वर्गाकार बगीचा है उसका भुजा कितना है, 80 मीटर। तो सबसे पहले हम बनाएंगे जो दिया गया है उसे लिखेंगे। देखिए हम कैसे बनाते हैं। सबसे पहले दिया गया है उसको हम लिखेंगे। देखिए क्वेश्चन में क्या दिया गया है, सबसे पहले जो दिया गया है हम उसे लिखेंगे। कहता है ना कि 80 मीटर भुजा वाले वर्गाकार बगीचे, यानी कि वर्गाकार, देखिए मैं क्या लिख दिया, वर्गाकार बगीचे, वर्गाकार बगीचे का भुजा, वर्गाकार बगीचे का भुजा कितना है भाई, 80 मीटर। लिख दो आप 80 मीटर। वर्गाकार भुजे का बगीचा कितना है भाई, 80 मीटर। हो गया, 80 मीटर आपने लिख दिया। अब रही बात कि और उसमें क्या निकालने के लिए बोला है, जरा क्वेश्चन देखिए, चारों ओर बार लगाने का, तो भाई उसके चारों तरफ बार लगाना है, इसका मतलब कि बाउंड्री क्या निकालना है, बाउंड्री। बार लगाने का मतलब कि जैसे एक पिक्चर मैं आपको सिखा दे रहा हूँ, ये देखिए, ये हमारा वर्ग हो गया, चारों भुजा बराबर हो गया, इसके चारों तरफ क्या करना है आपको, बार लगना है, ऐसे ऐसे ऐसे, मतलब चारों तरफ से बाउंड्री घेर देना है एक तरह से। अच्छा, चारों तरफ से बाउंड्री को घेर देना है। तो आप इसमें क्षेत्रफल थोड़ी निकालिएगा, क्या निकालिएगा, परिमाप। क्या निकालिएगा, परिमाप। तो वर्ग का परिमाप फॉर्मूला क्या होता है, वर्ग का परिमाप चार गुने भुजा होता है। वर्ग का परिमाप क्या होता है? चार गुने भुजा। अब बात है कि भुजा तो हमारा दिया अस्सी मीटर, यहाँ पे आंसर हो जाएगा चार गुने अस्सी, एट फोर जा थर्टी टू और one zero, three hundred twenty metre. Three hundred twenty metre क्या होगा? थ्री हंड्रेड ट्वेंटी मीटर। कहता है कि ये तो परिमाप मिल गया, ये हमने निकाला क्या परिमाप के भाई उसके चारों तरफ बाहर हम इतना मीटर लगाएंगे। फिर उसमें व्यय बोला है, व्यय का मतलब होता है खर्च, व्यय का मतलब क्या होता है? खर्च। तो कह रहा है कि बाड़ लगाने में व्यय पच्चीस रुपये प्रति मीटर की दर से ज्ञात कीजिए। भाई बाड़ लगाने में पच्चीस रुपये प्रति मीटर की दर से क्या उसका रुपया होगा? तो अब यहाँ पे हम लिख देते हैं बाड़ लगाने का व्यय, बाड़ लगाने का व्यय मतलब वो बाड़ लगाने का खर्च कितना होगा। तो भाई एक मीटर अगर बाड़ लगता है तो उसका खर्च होगा पच्चीस रुपये। तो यहाँ तीन सौ बीस मीटर लगा हुआ है, तो तीन सौ बीस मीटर लगा, इसका मतलब आप समझ लीजिए कितना होगा। तो तीन सौ बीस मीटर लगा है तो पच्चीस गुने तीन सौ बीस। अब इसे आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, यहीं पे मैं करके दिखा दे रहा हूँ, ये आप रफ में लेकिन कीजिएगा, ये आप रफ में आपको करना होगा, सबसे अच्छा होगा। अब देखिए ट्वेंटी फाइव को थ्री हंड्रेड ट्वेंटी से गुना कर दीजिए, यहाँ पे कर दे रहा हूँ थ्री हंड्रेड ट्वेंटी, ये आप रफ वर्क कीजिएगा, आप सभी को बता दे रहा हूँ। और ये पच्चीस से गुना करना है। देखिए फाइव जीरो जा जीरो, फाइव टू जा ten, zero carry one, five three जा फिफ्टीन, वन सिक्सटीन, सिक्सटीन हो गया, टू जीरो जा जीरो, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, सिक्स फोर टेन जीरो हो गया, carry one, six one seven one eight, eight thousand. क्या होगा? एट थाउजेंड। क्या होगा? एट थाउजेंड। तो बाड़ लगाने का खर्च कितना होगा? आठ हजार रुपये। बाड़ लगाने का खर्च कितना होगा? आठ हजार रुपये। यहाँ पे लिख दीजिए आठ हजार रुपये। आया बात समझ में? बाड़ लगाने का खर्च कितना हो गया? आठ हजार रुपये। तो अब आपका ये हमारा हो गया आंसर।
पूरा फाइनली आंसर आपको मिल चुका है, आप किसी को भी दिखा सकते हैं। देखिए वर्गाकार बगीचे का भुजा 80 मीटर, वर्ग का परिमाप निकाले चार गुने भुजा यानी फोर इंटू एट्टी भुजा जो है उससे फोर से थ्री हंड्रेड ट्वेंटी मीटर। बार लगाने का व्यय, बार लगाने का खर्च तो यानी कि पच्चीस रुपये प्रति मीटर था, तो तीन सौ बीस मीटर हम बार लगाएं, तीन सौ बीस मीटर को पच्चीस से गुना कर दिए, हमारा आंसर गया आठ हज़ार रुपये। अब हम आते हैं नाइन्थ नंबर क्वेश्चन पे। अब हम नाइन्थ नंबर क्वेश्चन बनाने जा रहे हैं। क्वेश्चन है देखिए क्या, अस्सी मीटर लंबाई और पैंतालीस मीटर चौड़ाई वाले आयत के चारों ओर, आयत के चारों ओर मतलब राधा अस्सी मीटर लंबाई और पैंतालीस मीटर चौड़ाई वाले आयत के चारों ओर दौड़ती है। राधा नाम की लड़की है जो कि अस्सी मीटर लंबाई और पैंतालीस मीटर चौड़ाई के चारों ओर दौड़ती है और सीमा पचहत्तर मीटर भुजा वाले वर्ग के चारों ओर दौड़ती है। कौन कम दूरी तय करती है? कौन कम दूरी तय करती है? यहाँ पे मैं आपको एक फिगर से समझा रहा हूँ, समझने की कोशिश कीजिएगा। ये देखिए, ये हो गया आयत और ये हो गया वर्ग। एक आयत है और एक वर्ग है। इस पे राधा दौड़ती है। कौन दौड़ती है? राधा। इस पे दौड़ती है राधा, मतलब आयत पे राधा दौड़ती है और इस पे दौड़ती है सीमा, इस पे दौड़ती है सीमा। अब कहने का मतलब है कि कौन सबसे कम दौड़ती है, आपको कैसे पता चलेगा? अब आयत का लंबाई है अस्सी मीटर, आयत का लंबाई कितना है? अस्सी मीटर। चौड़ाई कितना है? पैंतालीस मीटर। वर्ग जो है, वर्ग का जो भुजा है वो पचहत्तर मीटर है। वर्ग का भुजा क्या है? पचहत्तर मीटर। कहने का मतलब ये है कि वर्ग का जो भुजा पचहत्तर मीटर है वो चारों तरफ से पचहत्तर मीटर है। तो राधा जो है आयत के चारों तरफ घूमती है और सीमा वर्ग के चारों तरफ घूमती है। तो आप ये बताइए कि सबसे कम कौन दौड़ती है, कौन कम दूरी तय करती है? तो अब हम ये देखेंगे कि आयत का परिमाप निकालेंगे और वर्ग का परिमाप निकालेंगे। आयत का परिमाप निकालकर और वर्ग का परिमाप निकालकर जिसका आंसर कम होगा वही कम दूरी तय करेगा। यानी आयत का परिमाप यहाँ से यहाँ गई, यहाँ से यहाँ गई, फिर यहाँ पे आ गई, तो इसका परिमाप निकाल लीजिए, फिर वर्ग का परिमाप निकाल लीजिए। अब देखिए हम यहाँ पे लिखते हैं बारी बारी से और समझिए, सीखिए। पहले गिवन क्या है, क्या दिया गया है, ये देखिए दिया गया है। क्या दिया गया है भाई? तो आयत की लंबाई, आयत की लंबाई, आयत की लंबाई कितना है? 80 मीटर। फिर ये क्या दिया है? आयत की चौड़ाई, आयत की चौड़ाई कितना दिया हुआ है? 45 मीटर। आयत की लंबाई दे दिया है, आयत का चौड़ाई दिया हुआ है। अब आप देखिए इस पे राधा दूरी तय करती है, क्या दूरी क्या तय करती है? राधा। तो इस आयत का परिमाप निकाल लीजिए, आयत का परिमाप, आयत का परिमाप का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है? Two into L plus B, मतलब दो गुने लंबाई प्लस चौड़ाई। अब देखिए दो हम लिख देंगे, लंबाई है 80 मीटर, चौड़ाई कितना है जी? 45 मीटर। अब देखिए 80 और 45 को अब जोड़ दीजिए, कितना होगा? पाँच आठ चार बारह, आठ चार बारह। अब 125 को दो से गुना कीजिए, 125 को जब आप दो से गुना कर दीजिएगा तो हो जाएगा 250। क्या हो जाएगा? 250 मीटर, 250 मीटर, ये देखिए 250 मीटर होगा। तो ये हमारा राधा के द्वारा तय किया गया दूरी है। राधा कह रहे हैं ना कितना, राधा कितना है? राधा 250 मीटर दौड़ती है। अब हम देखेंगे सीमा का कि सीमा कितना दौड़ती है। ये आप यहाँ तक बना लीजिए, उसके बाद हम सीमा का भी निकालेंगे। पहले इतना आप उतार लीजिए। देखिए राधा जो दौड़ी 250 मीटर का दूरी तय की है। अब सीमा जो है वर्ग पर दौड़ेगी, तो सीमा का ये वर्ग का भुजा कितना है भाई? वर्ग का भुजा 75 मीटर है, मतलब 75 मीटर। वर्ग का भुजा कितना है? 75 मीटर। अब वर्ग चार, वर्ग के चारों तरफ सीमा दौड़ी है, तो वर्ग का परिमाप आप निकालिए।
चार गुने भुजा, four into seventy five, four five twenty, zero carry two, four seven twenty eight और two thirty, three hundred metre. यानी जो, यानी कहने का मतलब ये है कि 300 मीटर सीमा दौड़ी है, सीमा 300 मीटर दौड़ती है। अब आप मुझे ये बताइए कौन अधिक दौड़ता है? दौड़ती है कौन अधिक दौड़ता है, राधा या सीमा? सीमा अधिक दौड़ती है और दूरी कम तय, कौन कम दौड़ता है? तो राधा। आया बात समझ में? राधा कम दूरी तय की है, राधा जो है अढ़ाई सौ और सीमा 300, तो यहाँ पे लिख देंगे राधा कम दूरी तय करती है। बन गया, ये हमारा आ गया आंसर। तो देखिए इस वीडियो में मैं 8 और 9 ही बनाकर रोक दूंगा। इसके पहले जो वीडियो मैं बनाया था उसमें 7 तक क्वेश्चन बना चुका हूँ। आप लोग यहाँ से सीख लीजिए और 8 9 इसमें सीख लीजिए। फिर अगला वीडियो भी हमारा आएगा जो कि एक्सरसाइज 13.2 होगा। अच्छा, तो आप लोग मैथ सीखिए, हमारे चैनल से जुड़िए। और हाँ, एक आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के बीच इस चैनल को शेयर कर दीजिए। एक छोटा सा बस मेरा मेहनताना, यही आपका शेयर ही कर देना, मेरा मेहनताना मिल जाता है। प्लीज़ ये इस बात को थोड़ा गौर से सोचिए। मैं चलता हूँ, बाय बाय, गुड बाय।